Hey guys welcome back to my YouTube channel fiza beauty fashion so guys आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ एकदम इस कड़कड़ाती गर्मी में आप कर सकते हैं waterproof makeup look ये मैंने waterproof makeup look किया है और कैसे किया है इसे आप आगे तक वॉच ज़रूर करिएगा। एंड वीडियो पसंद आए तो please do like subscribe comment my channel also press the bell icon जिससे फ्यूचर में आपसे मेरी वीडियो मिस नहीं होगी और मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहेगी। सो गाइस सबसे पहले मैंने यहाँ पे अल्फ गुडनेस का रोज़ वाटर अप्लाई किया अपने फेस पे, अपने फेस को फ्रेश कर, अपने फेस को मैंने डीपली फ्रेश करने के लिए इसे अप्लाई किया है। एंड ये डीपली टोनिंग भी कर देगा हमारे फेस को। अब मैंने यहाँ पे निविया की soft light gel moisturiser cream apply की है गाइस। समर्स में आप एकदम लाइट वेट मॉइस्चराइज़र अप्लाई करें एंड विंटर में आप थिक बेस मॉइस्चराइज़र अप्लाई करें। अब मैंने यहाँ पे ये लैक्मे की एस पी एफ फिफ्टी वाली सनस्क्रीन लगाई है गाइस, बिकॉज़ गर्मी में सनस्क्रीन बिल्कुल बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है गाइस, बिकॉज़ आपके फेस पे टैन हो सकता है, आपका फेस एकदम रेडनेस आ सकती है आपके फेस पे गर्मी में अगर आप सनस्क्रीन अप्लाई नहीं करेंगे और ख़ास करके बाहर जा रहे हैं तो ज़रूर अप्लाई करें। अब मैंने यहाँ पे एन वाई बे का ब्राइटनिंग प्राइमर लिया है, ये सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है एंड गाइस इसके अंदर छोटे छोटे गोल्डन के पार्टिकल्स है जिससे हमारे फेस पे एक नेचुरली ग्लो प्रोवाइड होता है एंड इसका टेक्सचर बहुत ज़्यादा स्मूथ है, तो इसे फिंगर के हेल्प से मैंने अप्लाई किया है अपने फेस पे अच्छे तरीके से। और आप देख सकते हैं शाइन मेरे फेस पे। अब मैं यहाँ पे लैक्मे का foundation ले रही हूँ और यहाँ पे यही हमारे makeup को करेगा waterproof. तो कैसे करेगा वो आप देख सकते हैं। मैंने स्पून लिया है, उस पर डाल दिया foundation को। अब यहाँ पे लाइटर के हेल्प से थोड़ा सा वार्म अप कर रही हूँ, गर्म कर रही हूँ इसे। जब तक इसमें बबल ना आए तब तक आपको गर्म करना है इसे एंड फिर आपको थोड़ा ठंडा होने देना है एंड देन अपने फेस पे इसे अप्लाई करना है थोड़ा सा मिक्सअप करके। यही हमारे बेस को कर देगा waterproof, हमारे makeup को waterproof. ये हैक बहुत ज़्यादा अमेजिंग हैक है गाइस। लाइक मैं खुद आपके साथ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ गाइस, बिकॉज मैंने इसे जब अप्लाई किया, पूरा makeup आपके साथ शेयर किया, waterproof करके दिखाया आपको makeup एंड देन उसके बाद मैंने पिक्चर काफ़ी सारी क्लिक की, तो सच में गाइस ये makeup बहुत ज़्यादा waterproof था गाइस। काफ़ी देर तक स्टे किया इसने मेरे बेस पे, मेरे फेस पे। सो बहुत अच्छा है कि ये वाला आप ज़रूर ट्राई करिएगा। सो, मैंने कुछ इस तरीके से डॉट डॉट करके अपने फेस पे अप्लाई कर लिया है। वेट ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से डैप डैप करते हुए आपको ब्लेंड करना है। कभी भी गाइस अपना makeup आप ब्लेंड करें, बेस ब्लेंड करें, चाहे कंसीलर ब्लेंड करें, तो उसे डैप डैप करते हुए ही ब्लेंड करें, जिससे आपका बेस एकदम परफेक्टली बैठेगा एंड जितना आपके फेस को चाहिए होगा foundation उतना आपका फेस foundation ले लेगा और जो एक्सेस होगा वो रिमूव हो जाएगा। अब मैंने यहाँ पे लिया है ये स्विस ब्यूटी का कंसीलर, तो अपने डार्केस्ट एरिया पे मैं अप्लाई कर लूँ, like my under eye lids, माउथ के around jaw line and forehead पे। अब डैप डैप करते हुए इसे भी ब्लेंड कर लूँगी। सो आप दोनों में डिफरेंस देख सकते हैं कितना ज़्यादा हाइट कर देता है हमारे डार्क सर्कल को। एंड माउथ के अराउंड भी थोड़ी सी प्रॉब्लम है मुझे डार्कनेस की तो मैंने अप्लाई ज़रूर की करना चाहिए आपको भी और मैंने भी किया है। एंड डैप डैप करते हुए ही ब्लेंड करेंगे। अब मैं यहाँ पे लूँगी अपने फेस को सेट करने के लिए Purplle का B on B F F compact with S P F. इसमें मेरा शेड है honey self care zero two guys. तो मैं ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से इसे अप्लाई कर रही हूँ एंड आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से मेरे फेस को सेट कर दे रहा है। एंड ये waterproof compact है गाइड, आप आपके जो makeup है आपके makeup को बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग करेगा। एंड डैप डैप करते हुए ही ब्यूटी ब्लेंडर से मैं अप्लाई कर रही हूँ इस कॉम्पैक्ट को और आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से मेरे foundation को लॉक कर दे रहा है, सेट कर दे रहा है, साइन को भी कंट्रोल कर रहा है फेस से। बहुत अच्छा कॉम्पैक्ट है, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा मेरी रिकमेंडेशन पे। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप वहाँ से बाय कर सकते हैं। सो अच्छे से मैं अपने नेक पे भी अप्लाई कर लिया। नेक पे अप्लाई करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ ब्लू हेवन का आईब्रो डिफाइनर, जिसमें मेरा शेड है ग्रे। इसमें आपको ब्राउन भी मिल जाएगा, आप अपने शेड के अकॉर्डिंग ले सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो इसके हेल्प से मैं स्मॉल स्मॉल स्ट्रोक में अपने ब्राउज को कर ले रही हूँ फिल, कुछ इस तरीके से गाइस। और एकदम नेचुरल ब्राउज लगती हैं, बिल्कुल भी फेक नहीं लगती हैं। अब मैंने यहाँ पे एक स्पूली लिया है गाइस और इसके हेल्प से अपने ब्राउज को कर रही हूँ कोम, आप देख सकते हैं। कोम कर लेंगे, एक स्ट्रक्चर मिल जाएगी आपके आईब्रोज को, जितना भी एक्सेस प्रोडक्ट होता है वो रिमूव हो जाता है। अब मैंने यहाँ पे colour board eye shadow palette में ये लाइटिश पिंकिश शेड लिया है गाइस और इसे अपने क्रीज एरिया पे पेंसिल ब्रश के हेल्प से अप्लाई किया है गाइस। एक लाइन ड्रॉ की है जस्ट। अब ब्लेंडिंग ब्रश के हेल्प से अच्छे से ब्लेंडिंग करेंगे सर्कुलर इमोशन में। जितना ज़्यादा ब्लेंडिंग करेंगे आई makeup में उतना ज़्यादा फ्लॉलेस लगेगा आपका आई makeup. अब मैंने यहाँ पे पर्पल इस पिंकिश शेड लिया है और इसे अपने लिड पे, मिडल लिड पे अप्लाई कर रही हूँ पेंसिल ब्रश के हेल्प से। अब ब्लेंडिंग ब्रश के हेल्प से अच्छे से ब्लेंडिंग करेंगे सर्कुलर इमोशन में। आप गाइस अच्छी ब्लेंडिंग करें अपने आई makeup में, आपका makeup भी बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस लगेगा। सो, अब मैंने सेम ही पैलेट में से दोनों सिमरी शेड लिया है, एक purplish shimmery pinkish purplish shimmery shade और एक शैम्पिंग शेड है। इसको मैंने मिडल लीड पे अप्लाई किया है। अब यहाँ पे सेम ही पैलेट में से दोनों ग्लिटर शेड लेके अपने मिडल आई लिड पे अप्लाई करूँगी, जिस पे मैंने शिमर अप्लाई किए हैं उसी पे ही ग्लिटर अप्लाई करूँगी। अब मैं लोअर लैश लाइन में सेम ही जो मैंने क्रीज पे अप्लाई किया था कलर, उसी को ही मैं अपने लोअर लैश लाइन पे अप्लाई कर रही हूँ पेंसिल ब्रश के हेल्प से।
अब यहाँ पे ये मैक का ग्लिटर आईलाइनर ले रही हूँ, सिल्वर ग्लिटर आईलाइनर, और इसे अपने क्रीज एरिया पे कुछ इस तरीके से हाफ आईलाइनर ड्रॉ करूँगी गाइस। बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है आपका आई makeup अगर आप इस तरीके से अप्लाई करेंगे आईलाइनर को अपने क्रीज एरिया पे, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा आपका makeup, आई makeup बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा, यूनिक लगेगा। अब मैंने यहाँ पे हुडा ब्यूटी आईलाइनर लिया, इसके हेल्प से एक सिंपल सा आईलाइनर ड्रॉ करूँगी अपने आईलाइनर लाइन पे, जिससे मेरी आईलैश की जो बैंड है वो हाइड हो जाए एंड आई makeup जो है बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगे। अब मैंने आई लैशेज भी अप्लाई कर ली। अब मैं यहाँ पे आई लैश कलर की हेल्प से अपनी लैशेज को कर्ल कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पे ये मार्स का मस्कारा ले रही हूँ और इसके हेल्प से अच्छे से कोट करूँगी अपनी लैशेज को गाइस, जिससे हमारी आई लैशेज बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगे। अब मैं यहाँ पे ये कॉन्टोर स्टिक ले रही हूँ जो कि एक इस ब्यूटी का, और स्मॉल स्मॉल ही अप्लाई किया, मतलब थोड़ा थोड़ा ही अप्लाई किया है गाइस, बिकॉज समर से क्रीम प्रोडक्ट बहुत जल्दी बहने लगते हैं, तो इसलिए मैंने बहुत थोड़ा सा अप्लाई किया है। एंड इसे ऊपर की तरफ आपको ब्लेंड करना है, नीचे की तरफ नहीं करना है। ऊपर की तरफ करेंगे तो आपका जो फेस है अच्छे से लिफ्ट अप दिखेगा, बिकॉज हमने इतनी सारी लेयर अप्लाई की अपने फेस पे, जिससे हमारा फेस जो फ्लैट हो जाता है। और कुछ इस तरीके से आप कॉन्टोर अप्लाई करेंगे तो चीज़ल लगेगा, लिफ्ट अप लगेगा आपका जो फेस है उसके स्ट्रक्चर अच्छे लगेंगे। तो इस तरीके से मैंने कॉन्टोरिंग अप्लाई की ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से डैप डैप करते हुए। अब मैं यहाँ पे ये फोर कलर का मैट ब्लश ले रही हूँ, जिसमें से ये पिंकी पीचिश पिंकिश शेड ले करके अपने apple of the cheeks apply कर रही हूँ और थोड़ा सा ऊपर की तरफ अप्लाई कर रही हूँ जिससे लिफ्ट अप लगे, मतलब हमारा जो चिक्स है थोड़ा सा लिफ्ट होकर के दिखेगा। इस एक यूनिक तरीके से मैंने अप्लाई करने की कोशिश की है, तो आप भी एक बार ज़रूर अप्लाई करके देखिएगा, इससे आपका जो ब्लश बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा गाइस। अब मैं यहाँ पे समर लव का हाइलाइटर ले रही हूँ guys, awesome highlighter one eighty one thirty rupees में आप क्या लेंगे गाइस, इतना ज़्यादा सस्ता ही one eighty one thirty rupees में मिल जाता है, लोकल मार्केट में से मैंने बाई किया था और बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसमें कोई भी चंक्स पार्टिकल्स नहीं है, एकदम नेचुरल ग्लो प्रोवाइड करता है आपके फेस पे, आप देख सकते हैं। अब पतले ब्रश की हेल्प से मैं अपने inner corner and brow bone को हाईलाइट कर लूँगी। फेस को तो कर लिया मैंने हाईलाइट, यूजली जहाँ जहाँ करते हैं। अब मैं यहाँ पे हुडा ब्यूटी वाइट कोल काजल ले रही हूँ गाइस, इसे अपने आउटर वाटर लाइन पे अप्लाई करूँगी, पूरे वाटर लाइन पे अप्लाई नहीं करूँगी, जस्ट आउटर वाटर लाइन पे ही अप्लाई किया है मैंने एक यूनिक look के लिए। और आप आई makeup देखना कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव, बड़ी बड़ी आंखें लगने लगी। अब मैंने यहाँ पे ग्लिटर प्लस का ये पिंकिश पीचिश शेड सी लिपस्टिक अप्लाई की है अपने लिप्स पे गाइस, बहुत ज़्यादा नेचुरल लगेगी। आ, ऐसे आप अप्लाई करेंगे पिंक, क्योंकि मैं ड्रेस वेयर करूँगी इस वजह से मैंने पिंक लिपस्टिक अप्लाई की है। अब इसके ऊपर मैं अप्लाई करूँगी एक ग्लॉसी मतलब लिपस्टिक अप्लाई करूँगी, एक और पिंक शेड एंड इसके ऊपर मैं ग्लॉस अप्लाई करूँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रहे हैं ग्लॉसी लिप्स गाइस। एंड आप देख रहे हैं कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा मेरा लिप्स ग्लॉस अप्लाई करने के बाद। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है मेरा लिप्स। अब मैं यहाँ पे ये मियॉन का makeup फिक्सर की हेल्प से अपने फेस को सेट कर लूँगी, अपने बेस को सेट कर लूँगी। यहाँ पे मैं आपको थोड़ी सी हेयर स्टाइल भी दिखा दे रही हूँ कैसे मैंने अपनी हेयर स्टाइल बनाई है गाइस। बीच की मांग निकाल के दो रोल कर लिए हैं, ट्विस्ट कर लिया है। There is my final finish look guys. आप बताएं, बहुत ज़्यादा मेहनत मेहनत की है इस look को क्रिएट करने में एंड बहुत ज़्यादा इजी तरीके से ये look क्रिएट हो गया। कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल, कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव दिख रहा है। एंड ये जो बाली मैंने वेयर की है इसे मैंने मीशो से बाई किया है। एंड गाइस चार चांद लगा दिया है इसने हमारे makeup में गाइस, इस बालियों ने, तो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है। अगर आपको ये बाली चाहिए तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से बाय कर सकते हैं। एंड आप हमारा makeup देख सकते हैं कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल, कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव, कितना ज़्यादा स्मूथ एंड waterproof तो बहुत है गाइस, बहुत ब्यूटीफुल makeup look है। एक बार तो ज़रूर रिक्रिएट करिएगा इस makeup look को, सच में आपको बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा ये makeup look. So guys makeup तो इतना ज़्यादा ब्यूटीफुल हुआ है। चलिए अब इस makeup look को मैं waterproof करके दिखाती हूँ आपको। देखते हैं कि ये makeup waterproof है या नहीं। सो गाइस आप देख सकते हैं makeup कहीं से भी टस से मस नहीं हो रहा है। सो गाइस आप देख सकते हैं अपने सामने ही कि makeup बिल्कुल भी टस से मस नहीं हो रहा है, कितना ज़्यादा waterproof है ये makeup look. तो आप इस makeup को करके समर में कहीं पे भी जा सकते हैं एंड इतना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है ये makeup. मैंने इतनी ज़्यादा इजी तरीके से क्रिएट किया है कि इसे टीनेजर एंड बिगिनर्स गर्ल्स जो होती हैं वो क्रिएट कर सकती हैं। सो, आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा waterproof है ये makeup look. कहीं से भी मेरा makeup निकला नहीं है, आप देख सकते हैं मेरा बेस वैसा कहीं वैसा है। इसीलिए कहती हूँ कि आप स्किन केयर अच्छी करिए एंड साथ ही साथ makeup को भी अच्छे से अप्लाई करिए। अपने जितना भी makeup आप अप्लाई करें समर्स में वो waterproof होना चाहिए, तो आपका makeup भी waterproof लगेगा, काफ़ी टाइम तक टिका रहेगा। एंड आप रिजल्ट देख सकते हैं कहीं से भी मेरा makeup, हाइलाइटर, बेस कॉन्टोर, ब्लश कुछ भी टच से मस्त नहीं है, बिल्कुल एकदम बेस्ट तरीके से मैंने सब चीज़ अप्लाई किया है आपके सामने ही। और foundation जो मैंने हैक आपको दिखाया है कि आप थोड़ा सा वार्म करके foundation को अप्लाई करें तो आपको रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। और अगर आपका लो कवरेज का कोई भी foundation है तो आप उसे ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं जैसा कि मैंने हैक आपको दिखाया। सो या इसी के साथ मेरी आज की वीडियो होती है कंप्लीट। आई होप आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसा waterproof makeup आप भी समर्स में कर सकते हैं अफोर्डेबल makeup प्रोडक्ट के साथ। मैंने अफोर्डेबल ही makeup प्रोडक्ट यूज़ किए हैं इस makeup look को अचीव करने के लिए। कितना ज़्यादा क्यूट लग रहा है एंड बहुत ज़्यादा ईजी लग रहा है। आप ये makeup look वाली, आप इस makeup look को किसी भी वेडिंग फंक्शन में अटेंड करने के लिए कर सकते हैं। ये कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल एंड लॉन्ग लास्टिंग है। आपको मैंने waterproof भी करके दिखाया। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा, बिकॉज मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की है इस look को क्रिएट करने के लिए। एंड आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि आपको आने वाली फ्यूचर वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। तो चलिए इसी के साथ हमारी वीडियो होती है ख़त्म। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, स्टे ब्लेस्ड।